जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Khortha King Official पे। आइए तो आज एक उत्पाद सिपाही को लेकर के एक नया नोटिस निकल करके आया है। तो काफ़ी दिनों से कई सारे छात्र परेशान थे कि उत्पाद सिपाही में उम्र सीमा में छूट दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, और छूट दिया जाएगा तो किन विद्यार्थियों को छूट दिया जाएगा और किन को नहीं दिया जाएगा, ये सारी चीज़ें आज के नोटिस में निकल करके आया हुआ है। तो एक एक करके हम लोग सभी चीज़ों को समझते हुए आगे बढ़ेंगे। पहले आप ये विज्ञापन संख्या देख सकते हैं, है ना, जीरो छः दो हज़ार तेईस का विज्ञापन संख्या है ये, झारखंड उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार तेईस। ये आज का डेट में, आज के डेट में ही निकल करके आया हुआ है, इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस, ये डेट आप देख सकते हैं और ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग के पत्रांक सोलह सौ तिहत्तर दिनांक 20 मार्च 2023 के आलोक में झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा वर्ष 2023 में आयोजित की जाने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं में अधिकतम उम्र सीमा एवं परीक्षा शुल्क में छूट निर्धारित किया जाना है। प्राप्त पत्र के आलोक में पूर्व के विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार अठारह एवं एक दो हज़ार बाईस से आच्छादित अभ्यर्थियों को आवेदन शुल्क जमा करने में छूट दी जानी है तथा विज्ञापन संख्या छः दो हज़ार तेईस झारखंड उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा के अंतर्गत उत्पाद सिपाही पद के लिए उम्र सीमा की गणना हेतु संदर्भ तिथि निम्नवत संशोधित की जाती है। अब देखिए, उम्र सीमा को लेकर के जो पहले विज्ञापन में दिया हुआ था उसको संशोधन किया गया है। क्या संशोधन किया गया है? जैसे न्यूनतम उम्र सीमा की गणना हेतु जो संदर्भ तिथि रखा गया है वो है एक आठ दो हज़ार तेईस, क्लियर हो गया। और अधिकतम उम्र सीमा की तिथि जो रखी गई है वो रखा गया है एक आठ दो हज़ार उन्नीस, है ना। ये अधिकतम उम्र सीमा के लिए है। इतने के बीच में अगर आपका जो 25 वर्ष से जो भी डेट आपका रखा गया है ना, उम्र सीमा का जो तय किया गया है, उसके आधार पे आपका इतना होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान रखना है कि अधिकतम उम्र सीमा की गणना हेतु संदर्भ तिथि सिर्फ विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार अठारह में सम्मिलित अभ्यर्थियों के लिए। अब देखिए, वैसे अभ्यर्थी जो 2018 का फॉर्म भरे थे और अगर उनका मान लेते हैं जनरल के लिए रखा गया कि 25 वर्ष होना चाहिए अधिकतम उम्र सीमा, 18 से 25 होना चाहिए, तो ऐसे में अगर किन्हीं जनरल विद्यार्थी का 25 वर्ष से अधिक उम्र हो गया है और कई ऐसे छात्र हैं जिनका उम्र अधिक हो गया होगा, तो ऐसे में सवाल उठता है कि क्या उनको मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो यहाँ स्पष्ट कर दिया गया है कि उनके लिए जो तिथि रखा गया वो एक आठ दो हज़ार अठारह ही रखा गया है कट ऑफ एज का, यानी वो फॉर्म भर सकते हैं जो 2018 में फॉर्म भरे हुए हैं, जो सम्मिलित हुए थे उस एग्जामिनेशन में जो 2019 का एग्जाम हुआ था, तो जो भी उस एग्जाम में बैठे थे या फॉर्म भरे थे उन सभी को मौका जो वो दिया जाएगा यहाँ पे, चाहे इसके लिए आपका उम्र सीमा ए, क्यों ना 25 वर्ष से जो भी तय है उससे अधिक क्यों ना हो गया हो, लेकिन आपको मौका दिया जा रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गया होगा। अब सवाल उठता है कि क्या नए कैंडिडेट्स के लिए भी छूट मिला है? तो नहीं, नया कैंडिडेट्स जो फॉर्म नहीं भर पाए हैं उनके लिए जो डेट डेट रखा गया है वो यही तिथि है, है ना। उसमें से आप देख लीजिएगा, इसमें से, है ना, अगर आपका यहाँ पे हो जाता है तो ठीक है, नहीं होता है तो फिर आप फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। लेकिन जो फॉर्म भरे थे पिछला वाला और जो एग्जाम में बैठे हैं उनके लिए ये सभी मौका जो वो मिलने वाला है और वो फॉर्म आराम से भर सकते हैं, है ना। डेट अगर कहीं उनका एज क्रॉस भी कर गया होगा, जो डाटा लिमिट रखा गया age limit का, अगर वो क्रॉस भी कर गया होगा तो वो फिर भी भर सकेंगे। उम्मीद करते हैं कि आप सारी चीज़ों को अच्छे से समझ लिया होगा। अगर किन्हीं तरह किसी तरह से सवाल अगर आपका रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में, में लिखिएगा, उसका आंसर हम लोग जरूर करने का प्रयास करेंगे। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम लोग जल्दी लेकर के आएंगे उत्पाद सिपाही का सेशन, हम लोग जल्दी नए सिरे से हम लोग तैयारी करने के लिए, है ना, जुड़ेंगे। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमारे साथ अंत तक जुड़े रहने के लिए।